स्वागत है आप सभी का jyotish Urja में। आज मैं बात करने वाली हूँ एक ऐसे उपाय की जो आपके लिए बहुत चमत्कारी साबित हो सकता है। नवरात्रि के समय में अगर ये उपाय जो आज मैं आपको बताऊंगी, अगर ये उपाय आप करते हैं तो आपके जीवन में बहुत बड़ा बदलाव आ सकता है। नवरात्रि के दिन बहुत ही पावन दिन और शुभ दिन माने जाते हैं। ये दिन जो नौ दिन हैं वो माँ दुर्गा के नौ अलग-अलग स्वरूपों की पूजा अर्चना के दिन कहे गए हैं। ऐसे में अगर आप कोई भी पूजा पाठ, कोई भी उपाय, कोई भी रिचुअल करते हैं तो वो और भी अच्छा प्रभाव आपके जीवन में लेकर आता है। नवरात्रि के समय में बहुत से लोग उपाय करते हैं, कुछ लोग दिन के समय में उपाय करते हैं और कुछ उपाय रात के समय में किए जाते हैं। ये इतने शक्तिशाली दिन हैं कि आप दिन के समय या रात के समय कोई भी उपाय करेंगे तो ये उपाय आपको कुछ ना कुछ तो अच्छा लाभ देंगे ही देंगे। आज का जो उपाय मैं दे रही हूँ बहुत ख़ास उपाय है। ये आपको उस समय पर करना है जब रात्रि का समय माना जाता है। रात्रि के समय में किया गया ये उपाय आपकी लाइफ में बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन कर सकता है, बहुत बड़ा बदलाव कर सकता है। तो इसलिए इस वीडियो को आप अंत तक देखें और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि ऐसे ही उपायों को देखकर आप अपनी लाइफ में बदलाव कर सकें, बड़े-बड़े चेंजेस आप अपनी लाइफ में कर सकें, आपकी मुश्किलों का अंत हो सके और आपके जीवन में सुख और समृद्धि आए। हम सब लोग जानते हैं और मैंने बहुत सारी वीडियोस भी डाली हैं कि अगर आप सोने से पहले कुछ ऐसे कार्य करते हैं जो आपके रात के समय में आपके दिमाग के अंदर घर कर जाएं, तो ऐसे में आपका सबकॉन्शियस माइंड उसी बात को सोचता रहता है, उसी बात को करता रहता है और आप जो उसको एडवाइस देते हैं, जो उसको बताते हैं, अपने सबकॉन्शियस माइंड में जो डालते हैं, वो वही असर करने लगता है। तो आज का ये उपाय बहुत ख़ास है उन लोगों के लिए जो लोग धन से संबंधित किसी भी समस्या से ग्रसित हैं, जिनको धन आने में परेशानी रहती है, जिनको बहुत सारी मेहनत के बाद भी उसका फल नहीं मिल पाता, जिनको ऐसा महसूस होता है कि वो कुछ भी कर लें पर उनको फल नहीं मिलता। तो ऐसे में आज आपको एक कार्य करना है जो यहाँ पर आज मैं बताऊंगी। आप इससे अपनी किस्मत के ताले खोल सकते हैं। आज आपने अपनी किस्मत के तालों को खोलने के लिए ये उपाय अवश्य करके देखना है ताकि आपको भी इसके लाभ प्राप्त हो सकें और आप जान पाएं कि हमारे ही अंदर इतनी शक्तियां मौजूद हैं जिनका इस्तेमाल करके हम खुद ही अपने जीवन में बड़े-बड़े बदलाव कर सकते हैं। बस आपने करना क्या है, जब भी आप रात के समय में सोते हैं, सोने से पहले जब आप अपने बिस्तर पर लेटें, उस समय पर आपने ये उपाय करना है। आपने एक पानी का ग्लास लेना है, आप उसे अपने सिरहाने पर रखकर सोते हैं। उस पानी के ग्लास में आपने एक मंत्र जप करना है। यहाँ पर एक मंत्र बहुत छोटा सा बीज मंत्र है, माँ लक्ष्मी का बीज मंत्र है। आपने श्रीम बोलना है और उस पानी के ग्लास में 108 बार आप श्रीम बोलते जाएं, श्रीम बोलते जाएं और 108 बार जब आप पूरे कर लें, उस पानी के ग्लास को आप रखकर अपने सिरहाने सो जाएं।
अब आपने क्या करना है, सुबह के समय में जैसे ही सुबह की पहली किरण होती है आप उठते हैं, जितना भी समय आप उठते हैं, चाहे पाँच बजे, छः बजे, सात बजे, जब भी आप उठें, सबसे पहले आपने उस पानी के ग्लास से पानी पीना है और माँ लक्ष्मी का धन्यवाद करना है कि आप हमारे घर में हैं, आप हमारे पास हैं, इसके लिए आपका धन्यवाद। तो इतना कार्य आपने रात के समय में करना है। ऐसा करने मात्र से आप देखेंगे कि कितने लाभ आपको मिलने लगे हैं। माँ लक्ष्मी आपके घर में निवास करने लगी हैं। श्रीम बीज मंत्र में बहुत शक्ति है। ये बीज मंत्र आपकी सारी समस्याओं का हल करने की शक्ति रखता है, पर इसका एक ही तरीका है कि आप इसे रोज़ाना करें। वैसे तो माँ लक्ष्मी का दिन शुक्रवार का दिन माना जाता है, तो इस कार्य को करने के लिए आप शुक्रवार का दिन भी चुन सकते हैं। शुक्रवार के दिन से आप प्रारंभ करें और फिर इसको रोज़ाना करने की कोशिश करें, क्योंकि हम लोग धन की इच्छा हर रोज़ करते हैं, तो हम शुक्रवार के दिन को ही इस तरह से नहीं मान सकते कि ये उपाय हमें सिर्फ शुक्रवार को करना है। धन की इच्छा अगर रोज़ है तो रोज़ ही इसे करें और आप देखेंगे कि धीरे-धीरे आपकी ऊर्जा ऐसी होने लगी है कि आप धन को खींचने लगे हैं, धन आपके पास आने लगा है। जब भी आप ग्लास को हाथ में पकड़कर श्रीम बीज मंत्र का जप करें, तब आप ये सोचें कि आपके पास खूब धन है, जितना आप चाहते हैं उतना आपके पास धन आ रहा है और माँ लक्ष्मी आपसे बहुत प्रसन्न हैं। वो आपकी हर बात को सुनती हैं, वो आपके पास हैं। जिस प्रकार से श्रीम बीज मंत्र में बहुत शक्ति है, उसी प्रकार से पानी में भी बहुत शक्ति है। पानी में एक अलग शक्ति मानी जाती है, तभी लोग जब भी कहीं मंदिर जाते हैं, कहीं भी जाएं, वो किसी भी धार्मिक स्थल पर जाएं, पानी का छिड़काव किया जाता है ताकि सब कुछ आसपास का शुद्ध हो जाए। पानी में तो इतनी शक्ति होती है कि हमारे पापों को भी नष्ट कर सकता है। जब हम गंगा स्नान करते हैं तो वो पानी इतना पवित्र, इतना शुद्ध माना जाता है कि बड़े से बड़े पाप को नष्ट कर सकता है। इतनी ज़्यादा शक्ति पानी में मानी जाती है और इसमें एक अलग ऊर्जा होती है, एक अलग आपकी बात को सुनने की, उसको याद रखने की क्षमता होती है। पानी में वो क्षमताएं हैं कि आप उसे जो संदेश देंगे वो उसी संदेश को सुनेगा और आपके शरीर में जब आप उस पानी को पिएंगे तो वो उसी संदेश को ऊर्जा के रूप में प्रवाहित करेगा। इसीलिए संकल्प लिया जाता है। आप देखेंगे कि पानी को हाथ में लेकर जब भी आप किसी मंदिर जाते हैं या धार्मिक स्थल पर जाते हैं तो पंडित हमसे कहते हैं कि हाथ में पानी लो और उससे संकल्प लो। उसके बाद किसी भी हवन को या किसी भी पूजा पाठ को संचालित किया जाता है। तो पानी की शक्ति के बारे में आप सब लोग जानते हैं और इसकी ऊर्जा के बारे में सब लोग जानते हैं। तो इसलिए पानी में जब आप श्रीम मंत्र का जाप करेंगे और उस पानी को सुबह उठकर पिएंगे तो ये ऊर्जा, ये शक्ति आपके पूरे शरीर में प्रवाहित होगी और आप एक चुंबकीय आकर्षण के साथ पैसों को आकर्षित करने लगेंगे। धीरे-धीरे यह प्रयोग जब आप करते जाएंगे तो आपकी ऊर्जा बदल जाएगी और आप अगर कोई भी कार्य संपन्न नहीं कर पा रहे, आपको लगता है कि आप कुछ भी नहीं कर पा रहे, तो ये सारी ऊर्जाएं परिवर्तित होकर सकारात्मकता में बदल जाएंगी और आप देखेंगे कितने अच्छे लाभ आपको मिलते हैं।
एक बार आजमा के देखें और इसके अनुभवों को ज़रूर मुझे बताएं कि आपको कैसा अनुभव हुआ, आपने क्या एक्सपीरियंस किया और आपको इसका कितना लाभ मिला। कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। ऐसी ही और वीडियोस के साथ मैं मिलती हूँ आगे आने वाले वीडियोस में। आपका इसे देखने के लिए धन्यवाद।